नमस्कार मित्रों, आज जिस विषय पर हम चर्चा करने चल रहे हैं वह है नेपोलियन और वाटरलू का युद्ध। नेपोलियन के जीवन का अंतिम वो युद्ध, वो निर्णायक युद्ध जिस पर नेपोलियन पूरी तरह से पराजित हो गया और उसके बाद नेपोलियन का अंत हो गया। एक ऐसा बहादुर सेनानायक जो अजेय समझा जाता था, जिसने यूरोप के इतिहास को नहीं विश्व के इतिहास को एक नई दिशा दी, लेकिन वो समय भी आया जब उसका पूरी तरह से पराभव हो गया और वो युद्ध था वाटरलू का युद्ध। इस पर आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। क्या ये युद्ध वाटरलू का युद्ध कहा जाए? इतिहास में सभी किताबों में आपको इसे वाटरलू के युद्ध के नाम से कहा गया है, लेकिन आपको हैरानी होगी कि यह युद्ध वाटरलू नाम के स्थान पर हुआ ही नहीं था। वाटरलू के स्थान पर युद्ध नहीं लड़ा गया, लेकिन इतिहास की किताबों में जो दस्तावेज हैं उनमें इसे वाटरलू के युद्ध के नाम से ही जाना जाता है। आज हम आपको वाटरलू से जुड़े हुए ऐसे रोचक तथ्यों और वाटरलू में नेपोलियन की हार क्यों हो गई, इस पर विस्तार से जानकारी देने जा रहे हैं। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि वाटरलू जिसको हम कहते हैं ये स्थान है कहाँ। वाटरलू है बेल्जियम में। बेल्जियम में वाटरलू है। बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स। ब्रुसेल्स से 12 मील दक्षिण में वाटरलू एक कस्बा है। ब्रुसेल्स से दूरी कितनी है? 12 मील साउथ। वहां पर वाटरलू एक कस्बा था और यह युद्ध हुआ 18 जून दिन था उस दिन रविवार, संडे था, और ऐसा युद्ध जिसका कि परिणाम दोपहर बाद से चालू हुआ और शाम तक समाप्त, मतलब एक ही दिन में इस युद्ध का परिणाम निकल गया। इस तरह का एक युद्ध अगर भारत का देखा जाए तो पानीपत की पहली लड़ाई, पानीपत का युद्ध भी इसी प्रकार का था। तो यह युद्ध केवल दोपहर तक लड़ा गया, दोपहर के बाद से चालू हुआ और शाम 7 बजे तक आते आते समाप्त हो गए। कौन सी सेनाएं लड़ रही थी? एक तरफ नेपोलियन की सेना, नेपोलियन अपनी सेना के साथ था और इसके साथ लगभग 72,000 सैनिक थे, और दूसरी तरफ मित्र देशों की सेना जिसका नेतृत्व कर रहे थे ड्यूक ऑफ वेलिंगटन। इनके नेतृत्व में सेनाएं थी लगभग 68,000, अड़सठ हजार सेनाओं की फौज ड्यूक ऑफ वेलिंगटन के पास थी। दोनों सेनाएं आमने सामने आ गई। मैंने बताया कि युद्ध दोपहर के बाद से चालू हुआ और शाम होते होते इसका परिणाम आ गया। इस युद्ध में नेपोलियन की निर्णायक पराजय हो गई और अंत में नेपोलियन को युद्ध छोड़ करके भागना पड़ा। अंत में उसे गिरफ्तार किया गया और उसको फ्रांस से निर्वासित कर दिया गया सेंट हेलेना द्वीप में, जहां उसकी 1821 में मृत्यु हो गई। तो यह युद्ध ऐसा युद्ध था जिससे नेपोलियन हमेशा के लिए फ्रांस के शासन से विदा हो गया। अब हम इसकी थोड़ी पृष्ठभूमि पर चर्चा कर लें जिससे तथ्यों को कनेक्ट करने में आसानी हो आपको। याद करिए कि नेपोलियन को जब मित्र देशों की सेनाओं ने ऑस्ट्रिया, पर्सिया, रूस, इनकी सेनाओं ने 1814 में हराया था, तो नेपोलियन को इससे पहले एल्बा द्वीप में भेज दिया गया था। नेपोलियन एल्बा द्वीप में, जो भूमध्य सागर के बीच में कोर्सिका के पास है, वहां पर 10 माह तक उसने निर्वासित जिंदगी बिताई। इस बीच यूरोप में वो मित्र देश की जो शक्तियां थी, इन लोगों ने 1815 में वियना सम्मेलन हुआ और उस वियना सम्मेलन में यूरोप को आपस में बांटने में व्यस्त थी। ऑस्ट्रिया, पर्सिया, रूस, ये लोग फ्रांस के भविष्य का निर्धारण कर रहे थे। वियना सम्मेलन चल रहा था और यूरोप का विभाजन अपने तरीके से लोग कर रहे थे। नेपोलियन इस बीच एल्बा द्वीप में निर्वासित जिंदगी व्यतीत कर रहा था और फ्रांस के ऊपर बूर्बो वंश का शासक लुई एटीन को गद्दी पर बैठा दिया गया था। ये पूरी सिचुएशन को ध्यान में रखिए। लुई एटीन जब फ्रांस का शासक बना तो उसने क्रांति के जो आदर्श थे, जनता के जो अधिकार थे, उसको अपने जो है व्यवहार में शामिल करते हुए राजनीति में उसने आम जनता के कल्याण के लिए जो कार्यक्रम थे उनको शामिल किया। उसके जो सरकारी एजेंडा था उसमें आम जनता के कल्याण के कार्यक्रम शामिल किए गए। लेकिन समय के साथ-साथ लुई एटीन, जो कि बूर्बो वंश का शासक था, उसका झुकाव कुलीन वर्ग के प्रति, धर्मगुरुओं के प्रति धीरे-धीरे बढ़ने लगा।
इतिहासकार हेज ने लिखा है कि ये वो समय था जब लुई एटीन के प्रतिकूल और नेपोलियन के अनुकूल वातावरण धीरे-धीरे फ्रांस में बनने लगा। फ्रांस के किसानों को लगने लगा कि लुई एटीन कुलीन वर्ग और धर्माचार्यों, जो चर्च और उसके धर्माचार्य थे, उनके प्रति ज़्यादा हित के लिए चिंतित है और वो किसानों की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है। इसलिए किसान मध्यम वर्ग धीरे-धीरे उससे दूर होने लगे थे। नेपोलियन ने परिस्थिति का लाभ उठाया। उसने देखा कि मित्र देश वियना में अपने राजनीतिक स्वार्थों की पूर्ति में लगे हैं, लुई एटीन के खिलाफ फ्रांस में वातावरण बन रहा है और ऐसी स्थिति में उसने 1 मार्च 1815 को एल्बा द्वीप से निकल करके फ्रांस के दक्षिणी समुद्र तट पर केन्स पहुंच गया। कैंस वो पहुंच गया और रातों रात उसने पेरिस की तरफ अपने चुनिंदा सिपाहियों के साथ कूच कर दिया। रास्ते में जो सैनिक छावनियां थी उन सैनिकों से उसने भावनात्मक अपील की, वो सैनिक भी नेपोलियन के साथ हो गए। किसानों से उसने अपील की, किसान समझो तैयार बैठे थे। किसानों ने नेपोलियन का जोरदार स्वागत किया, किसान भी उसके साथ हो गए। यहां तक कि ग्रेनोबले, ग्रेनोबले वो स्थान था जहां एक फ्रांस की शाही सेना लगाई गई थी कि अगर नेपोलियन इधर आता है तो उसको गिरफ्तार किया जाए। नेपोलियन की गिरफ्तारी के लिए जो नियुक्त सेना थी वो स्वयं नेपोलियन के साथ हो गई। मतलब सैनिकों में इस प्रकार की भावना आप देखिए कि नेपोलियन के प्रति इतने 10 महीने के बावजूद भी कि सैनिक सब नेपोलियन का गर्मजोशी से स्वागत कर रहे थे। ग्रेनोबले की शाही सेना भी नेपोलियन के साथ आ गई और नेपोलियन 20 मार्च को पेरिस पहुंच गया। 20 मार्च 1815। और ट्यूलेरिस का जो महल था उस महल को इसने जीतने में सफलता प्राप्त कर ली। ट्यूलेरिस के महल पर नेपोलियन ने कब्जा कर लिया। फ्रांस का शासक लुई एटीन, जिसने शपथ ली थी कि जीवन की आखिरी सांस तक वो फ्रांस की सुरक्षा के लिए संघर्ष करेगा, फ्रांस की सुरक्षा करेगा, वो अपनी जान बचा करके बेल्जियम भाग गया। नेपोलियन ने फ्रांस पर अधिकार करके नेपोलियन ने वहां का शासक का पद प्राप्त कर लिया और 28 मार्च 1815 से लेकर के 29 जून 1815 तक उसने 100 दिन तक शासन किया।
28 मार्च 1815 से लेकर के 29 जून 1815, ये उसका 100 डेज का शासन कहलाता है। तो नेपोलियन ने फिर से गद्दी प्राप्त कर ली। अब देखिए, जब ये समाचार मित्र देशों तक पहुंचा, जो लोग वियना में राजनीतिक भविष्य का निर्धारण कर रहे थे, तो उन्होंने जल्दबाजी में अपनी सेना इकट्ठा करके ड्यूक ऑफ वेलिंगटन के नेतृत्व में नेपोलियन का सामना करने के लिए भेजा। ड्यूक ऑफ वेलिंगटन और नेपोलियन की सेनाएं जिस स्थान पर युद्ध हुआ वो स्थान वेलिंगटन नहीं, वो स्थान वाटरलू नहीं था, वो स्थान था वाटरलू से 3 मील दूरी पर ब्रेनेले एल्यूट, ब्रेने ली एल्यूट और प्लेंसी नॉट के बीच माउंट सेंट जीन की रिज के पास यह स्थान था। ब्रेनेले एल्यूट और प्लेंसी नॉट के बीच एक वहां पर छोटी सी पहाड़ी थी और उस पहाड़ी का नाम था माउंट सेंट जीन रिज। इस पहाड़ी के पास में स्थित यह स्थान था जहां दोनों देशों की सेनाएं इकट्ठी हुई। ड्यूक ऑफ वेलिंगटन मित्र देशों की सेना का नेतृत्व कर रहा था, जिसमें Wales, Scotland, Belgium, Holland, England और जर्मनी की सेनाएं शामिल थी। ड्यूक ऑफ वेलिंगटन मित्र देशों की सेना का नेतृत्व कर रहे थे, जिसमें Ireland, Wales, Scotland, Belgium, Holland व जर्मनी के सैनिक शामिल थे। दूसरी ओर नेपोलियन की सेनाएं, तो इस स्थान पर, इस रिज के पास में जो ब्रेनेले एल्यूड और प्लेंसी नॉट का स्थान था, यहां पर दोनों देशों की सेनाओं के बीच युद्ध हुआ। ड्यूक ऑफ वेलिंगटन ने जो अपना कैंप बनाया था वो वाटरलू में था। वाटरलू जो कस्बा था ये ड्यूक ऑफ वेलिंगटन का कैंप था और वो अपने देश ब्रिटेन को जो करस्पॉन्डेंस करता था, जो रिपोर्ट भेजता था, उसका कैंप ऑफिस वाटरलू में था। इसलिए इस युद्ध को वाटरलू के युद्ध के नाम से जानते हैं। हकीकत में ये युद्ध ब्रेनले और प्लेंसी नॉट के बीच स्थित मैदान पर 18 जून 1815 को हुआ।
ओके, अब जब दोनों देशों की सेनाएँ आमने सामने आ गई, युद्ध का समय आया, तो देखिए प्रकृति का भी किस प्रकार परिवर्तन हुआ। दोनों देशों की सेनाएँ आमने सामने पड़ी थी। 17 जून 1815 की रात इस क्षेत्र में जोरदार बरसात हुई और जोरदार बरसात होने से चूंकि वो रिज के पास का इलाका था, सारा पानी से भर गया। रिज के पास की तरफ की, रिज के ऊपरी क्षेत्र में ड्यूक ऑफ वेलिंगटन की सेनाएँ थी, निचले क्षेत्र में नेपोलियन की सेना थी। अब नेपोलियन के लिए सबसे बड़ी दिक्कत यह आ गई कि पूरा क्षेत्र कीचड़ से भर गया और ऐसे कीचड़ में नेपोलियन की तोपें, नेपोलियन की जो बड़ी गन्स थी, नेपोलियन की सेना, उसके लिए कीचड़ और रिज पर चढ़ना यह मुश्किल हो गया। नेपोलियन ने इस स्थिति को देखते हुए युद्ध को दोपहर तक टाल दिया। उसको लगा कि दोपहर तक अगर धीरे-धीरे मौसम साफ होता है तो ये जो जमा हुआ पानी और कीचड़ है वो कम हो जाएगा और ऐसी स्थिति में नेपोलियन के सैनिकों के लिए, नेपोलियन की तोपों के लिए, नेपोलियन की घुड़सवार सेना के लिए आक्रमण करना ज़्यादा आसान हो जाएगा। इसलिए नेपोलियन ने वहां पर शिथिलता दिखाई। नेपोलियन के अंदर वैसी चुस्ती फुर्ती दूरदर्शिता थी, लेकिन यहां वो चूक गया। उसने जो दोपहर तक युद्ध ना करने का निर्णय लिया उसका खामियाजा उसे उठाना पड़ा। नंबर एक, तो दोपहर तक जो युद्ध न करने का निर्णय लिया वो वाटरलू के युद्ध का एक बड़ा कारण सिद्ध हुआ। क्यों? क्योंकि ड्यूक ऑफ वेलिंगटन की सहायता के लिए पचास हजार सैनिकों की फौज लेकर के ग्रेवर्ड बान ब्लूचर आ रहा था और ग्रेवर्ड बान ब्लूचर दोपहर के बाद अपनी सेना सहित उस युद्ध के मैदान पर पहुंच गया जिसने युद्ध की दिशा को बदल दिया। अब यहां ध्यान दीजिए, अगर ये युद्ध प्रातःकाल हो जाता तो शायद ग्रेवर्ड बान ब्लूचर की सहायता ड्यूक ऑफ वेलिंगटन को न मिलती और युद्ध का परिणाम शायद कुछ दूसरा होता। दोपहर तक युद्ध को रोकना वो नेपोलियन की एक भारी भूल सिद्ध हुई और वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन की पराजय हो गई। नंबर दो, नेपोलियन बहुत दूरदर्शी था, उसने योजना भी बनाई थी और इस कार्य में उसके दो बड़े सेनानायक उसका साथ दे रहे थे। एक था जनरल गेरार्ड और दूसरा था मार्शल ग्राउची। मार्शल ग्राउची को नेपोलियन ने जिम्मेदारी दी थी कि एक लाख सैनिकों के साथ वो वान ब्लूचर की आने वाली सेना को रास्ते में रोक ले। जनरल गेरार्ड ने मार्शल ग्राउची को यह संकेत दिया था कि बंदूक की गोली के साथ उसको अपनी सेना के साथ कूच करना है और ब्लूचर की सेना को रोकना है, लेकिन मार्शल ग्राउची की सेना ने वो तत्परता नहीं दिखाई और वो लोग ग्रेवर्ड बान ब्लूचर की सेना को रोकने में असफल सिद्ध हो गए। यहां ग्राउची की जो निष्ठा है उसके ऊपर संदेह किया जाता है। ग्राउची का सहयोग अगर नेपोलियन को मिला होता, ब्लूचर की सेनाओं को बीच में रोक लिया गया होता, तो संभवतः समय रहते ब्लूचर ड्यूक ऑफ वेलिंगटन की मदद नहीं कर पाते और नेपोलियन का भविष्य कुछ दूसरा होता। लेकिन ऐसा नहीं हुआ तो ग्राउची का सहयोग न मिल पाना वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन के पराजय का दूसरा बड़ा कारण था। मार्शल ग्राउची द्वारा जो ब्लूचर की सेना को नहीं रोका गया, इसकी वजह से पचास हजार पर्सियन सैनिकों की फौज ड्यूक ऑफ वेलिंगटन को सहायता के लिए उपलब्ध हो गई और नेपोलियन ने जो ये युद्ध दोपहर के बाद प्रारंभ किया, दोपहर के बाद जब ब्लूचर की सेना आ गई तो नेपोलियन की सेना तितर-बितर हो गई और शाम सात बजे तक होते होते नेपोलियन की सेना पूरी तरह से पराजित हो गई। तो ये दो बड़े कारण थे, बरसात हो जाने की वजह से, दूसरा जो ब्लूचर की सहायता मिल गई, ग्राउची उसको रोक नहीं पाए। नेपोलियन ने पूरी चुस्ती फुर्ती पहले जैसे युद्धों जैसा प्रदर्शित किया, लेकिन अपने साथियों का सहयोग नहीं मिल पाना, समय प्रतिकूल हो गई, परिस्थितियां बदल चुकी थी। नेपोलियन जो बड़ा रणनीतिकार था उससे वो भूल हो गई जो उसको नहीं करनी चाहिए थी। युद्ध में समय का बड़ा महत्व था, वो समय उस पर भारी पड़ गया और वाटरलू के युद्ध में इस नेपोलियन की पराजय हो गई जो कभी अजय समझाता था। वाटरलू के कस्बे के ही रहने वाले बर्नार्ड कोपेनस इतिहासकार हैं, उन्होंने स्वयं लिखा कि यह युद्ध इस स्थान पर हुआ था, ब्रेनेले एल्यूट और प्लेसिनाट के बीच। नेपोलियन तो कभी वाटरलू तो गया भी नहीं था, लेकिन इतिहास के तथ्यों में इस युद्ध को प्रसिद्धि वाटरलू के नाम से मिली, जो ड्यूक ऑफ वेलिंगटन का कैंप कार्यालय था। इस प्रकार नेपोलियन युद्ध में पराजित हो गया और उसके बाद नेपोलियन वहां से फ्रांस की ओर भाग गया। नेपोलियन को घेरने के लिए ये जो ड्यूक ऑफ वेलिंगटन और मित्र देशों की सेना थी, उन्होंने प्रयास किया।
नेपोलियन फ्रांस से अमेरिका जाने के प्रयास में था। वो चाहता था किसी तरह वो अमेरिका के लिए निकल जाए, लेकिन ब्रिटिश नौसेना बहुत सतर्क थी और सारी संभावनाओं पर उसने नज़र रख, लगा रखी थी। नेपोलियन ने यूएसए जाने का जो प्लान किया था वो 22 जून 1815 को फ्रांस के दक्षिणी तट पर स्थित रोसफोर्ट नाम से स्थान था, उस स्थान से कोशिश की थी, लेकिन उस बंदरगाह से निकलने में सफलता जब नहीं मिली तो नेपोलियन को लगा कि अब भागना मुश्किल है। ऐसी स्थिति में उसने 15 जुलाई 1815 को सैनिक कमांडर के सामने, जो ब्रिटिश सैनिक कमांडर था, उसके सामने आत्मसमर्पण कर दिया। नेपोलियन को गिरफ्तार कर लिया गया और इस बार नेपोलियन को सेंट हेलेना द्वीप में बंदी बना करके रखा गया। याद करिए, नेपोलियन को पहली बार एल्बा द्वीप में रखा गया था, लेकिन वो 10 माह बाद ही वापस आ गया था। इसलिए इस बार मित्र देशों ने, ब्रिटेन ने ऐसी कोई भूल नहीं की। ब्रिटेन ने इस बार नेपोलियन को सेंट हेलेना द्वीप में बंदी बनाया और उसको निर्वासित कर सेंट हेलेना द्वीप भेज दिया, जो कि फ्रांस से बहुत दूर था और अटलांटिक महासागर के बीच स्थित द्वीप है। मानचित्र में देखिए, सेंट हेलेना द्वीप, नेपोलियन को यहां रखा गया और नेपोलियन ने यहां पर 1821 तक 6 वर्ष का बंदी जीवन व्यतीत किया और यहीं उसकी मृत्यु हो गई। ऐसा बहादुर और चमत्कारी योद्धा, महान रणनीतिकार नेपोलियन 5 मई 1821 को चिरनिद्रा में सेंट हेलेना में ही सो गया। 5 मई 1821 सेंट हेलेना में उसकी मृत्यु हुई। ड्यूक ऑफ वेलिंगटन, जिसने इसको वाटरलू के युद्ध में पराजित किया गया था, उसको ब्रिटिश संसद ने 2 लाख पाउंड की पुरस्कार राशि से नवाजा। उसको 2 लाख पाउंड का पुरस्कार दिया गया। ड्यूक ऑफ वेलिंगटन को दिया गया। किसके द्वारा? ब्रिटिश संसद।
तो इस प्रकार एक ऐसा भयानक युद्ध जिसने नेपोलियन का अंत कर दिया। नेपोलियन के साथ साथ फ्रांसीसी सैनिक जिनकी संख्या लगभग पच्चीस हज़ार थी, वह सैनिक इस युद्ध में काम आए। नौ हज़ार फ्रांसीसी सैनिकों को बंदी बना लिया गया। ड्यूक ऑफ वेलिंगटन के भी लगभग पंद्रह हज़ार सैनिक इस युद्ध में काम आए। जब नेपोलियन सेंट हेलेना में मर गया, उसकी अंतिम विदाई हो गई, तो उसके शव को आर्क डी ट्रैम्फे के द्वारा पेरिस लाया गया और पेरिस में इन बैलिस के गुंबद के नीचे उसको दफनाया गया। इस प्रकार एक ऐसे वीर का दुखद अंत हुआ जिसने युद्ध पर युद्ध लड़ करके अपार सफलताएं अर्जित की, लेकिन उसका अंत बहुत दुखद रहा। तो मित्रों, आपको वीडियो कैसा लगा आप अपनी राय भी देंगे। चैनल को लाइक था सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।